हेलो एवरीवन, अब हम इस लेक्चर में एक कंपेयर करते हैं वीटो पावर president और governor की, ठीक है। ऑर्डिनरी बिल के रिगार्डिंग अगर हम लोग देखें ऑर्डिनरी बिल के कंटेक्स्ट के अंदर, तो with regard to ordinary bills, हर एक जो ऑर्डिनरी बिल होता है after it is pass by both the house of the parliament. अच्छा, ये याद रखना कि हम लोग जो ये वीटो पावर डिस्कस कर रहे हैं, ये याद है ना आपको कि हमारे देश में कौन सी वीटो नहीं होती है? क्वालिफाइड वीटो नहीं होती है, बस ये याद रखना। चलो अच्छी बात है, आप लोग को ये याद है। तो हर एक जो ऑर्डिनरी बिल होता है, जब ये पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस के द्वारा पास कर लिया जाता है, या तो सिंगल तरीके से या फिर जॉइंट सिटिंग के अंदर, वो प्रेजेंट करा जाता है president को फॉर his assent. तीन चॉइसेस होती है president के पास इस केस में। वो सिग्नेचर अपने दे दें तो वो एक्ट बन जाता है, वो अगर सिग्नेचर रोक लें बिल खत्म हो जाता है and does not become an act. वो दोबारा रिटर्न कर सकते हैं बिल को दोनों हाउसेस के पास रिकंसिडरेशन के लिए, लेकिन बिल अगर दोनों हाउसेस फिर से अगर उनको पेश करें अमेंडमेंट के साथ या विदाउट अमेंडमेंट, तो president को अपने सिग्नेचर देने ही पड़ते हैं, ठीक है। एंड president यहाँ पर सस्पेंसिव वीटो एंजॉय करते हैं, यानी कि आपको पता है ना कि हम लोग इसको ये भी बोलते हैं कि पार्लियामेंट जो है वो ऑर्डिनरी मेजोरिटी के साथ ओवरराइड कर लेते हैं president के उसके पावर को, है ना, ये चीज़ है। यहाँ पर देखो with regard to ordinary bill governor के पास क्या होता है। हर एक जो ऑर्डिनरी बिल होता है जब वो लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा पास करा जाता है in case of unicameral legislature या फिर by both the house in case of bicameral legislature, either in the first instance और इन द सेकंड इंस्टेंस, वो governor को कोई मिलाकर प्रेजेंट करा जाता है फॉर his assent, ठीक है। फर्स्ट इंस्टेंस मतलब in case of unicameral legislature वाली बात हो रही है, सेकंड मतलब चाहे दोनों हाउसेज अगर हों राज्यों के अंदर। Governor के पास यहाँ चार ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। वो साइन कर देंगे तो वो एक्ट बन जाएगा, रोक लेंगे अगर तो वो एंड हो जाएगा and does not become an act, और वो बिल को चाहे तो रिटर्न भी कर सकते हैं for the reconsideration of the house और द हाउसेज। अगर बिल जो है पास करा जाता है दोबारा फिर से एक हाउस या हाउसेज के द्वारा विद और विदाउट अमेंडमेंट्स, और governor को अगर वो प्रेजेंट करा जाए, governor अपने सिग्नेचर देते ही हैं बिल्कुल, उनके पास कोई चॉइस नहीं होता, तो यहाँ पर governor भी एक सस्पेंसिव वीटो एंजॉय करते हैं। तो यहाँ पर हमारी कंक्लूजन क्या निकली, हम क्या सीखने बैठे हुए थे, क्या सस्पेंसिव वीटो दोनों केस में एग्जिस्ट करता है? बिल्कुल। चौथा उनके पास ये होता है, ही और she, governor की बात हो रही है, ही और she may reserve the bill for the consideration of the president, उनके लिए वो रख सकते हैं, ठीक है। जस्ट अ मिनट।
आगे बात करते हैं। अगर एक बिल Governor रिजर्व करके रखते हैं President की कंसिडरेशन के लिए, President के पास तीन चॉइसेस होती हैं। वो अपना एसेंट दे दे बिल को तो बिल एक्ट बन जाएगा, रोक दे अपना तो बिल एंड हो जाएगा, does not become an act. और वो बिल को विधानसभा या विधान परिषद के पास वापस भी भेज सकते हैं। अगर बिल उन्होंने वापस भेजा है, द हाउस और houses have to reconsider it within six months. Limitation है, यानी कि विधानसभा विधान परिषद के पास, ऐसा नहीं वो रख ही लेंगे अपने आप को, उसके उस बिल को अनिश्चित काल तक, छह महीने तक। अगर बिल दोबारा पास करा जाए विधानसभा या फिर इन केस ऑफ विधानसभा विधान परिषद बाइकैमरल लेजिस्लेचर बोथ, ठीक है, विद और विदाउट अमेंडमेंट्स, और President को प्रेजेंट करा जाए for his assent, president is not bound to give his assent to the bill. कौन सा बिल है ये? स्टेट लेजिस्लेचर वाला, ठीक है। He may give his assent to such a bill और विदहोल्ड हिज एसेंट। उनको कोई मजबूर नहीं है कि उनको देना ही पड़ेगा, लेकिन अगर ये पार्लियामेंट से द्वारा पास होता तो देना ही पड़ता, ठीक है। तो देखो आगे यहां पर, when the governor reserves a bill for the consideration of the president, ठीक है, उनका कोई भी फर्दर रोल नहीं रह जाता उस बिल की इनेक्टमेंट में। If the bill is return by the president for the reconsideration of the house और हाउसेस, स्टेट लेजिस्लेचर की बात हो रही है, और एंड इज पास अगेन, जो बिल है दोबारा वो प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए President के पास ही जाएगा, ऐसा नहीं कि Governor दूसरी बार उसको वो रख लेंगे कि इस बार मैं देख लेता हूं, ठीक है। अगर President उसको साइन कर दे तो वो एक्ट बन जाएगा। This means that the assent of the governor is no, no longer required इस केस के अंदर, क्योंकि तुमने शुरू में रखा ही था उसको President के लिए रिजर्व, अब वो दोबारा अगर President ने वापस कर दिया तो ऐसा नहीं है कि तुम अब उसको अपने पास रख लोगे, दोबारा उनको President के पास ही भेजना है उसको, तो Governor का रोल साइड हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। मनी बिल के केस में बात करते हैं। हर एक जो मनी बिल जो पार्लियामेंट के हाउसेस के द्वारा पास करा, लोकसभा के द्वारा पास करा जाता है, it is presented to the president for his assent, और उनके पास दो ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, he may give his assent to the bill, वो एक्ट बन जाएगा, विदहोल्ड कर सकते हैं, बिल एंड हो जाएगा and does not become an act, लेकिन क्या नहीं कर सकते, वापस नहीं कर सकते, ठीक है। मनी बिल Governor के लिए स्टेट लेजिस्लेचर में, every money bill after it is passed by the state legislature it is presented to the governor for his assent. तीन ऑल्टरनेटिव्स उनके पास, he may give his assent to the bill, withhold his assent to the bill, तब वो अगर दे देंगे सिग्नेचर तो एक्ट बन जाएगा, नहीं देंगे तो वो एंड हो जाएगा, does not become an act. और ऐसे बिल को भी वो रिजर्व करवा के रख, रख सकते हैं for the consideration of the president.
मनी बिल के केस में अगर President की सिचुएशन के अंदर हम लोग बात करें, President रिटर्न नहीं कर सकते मनी बिल को for the consideration of the parliament. Normally president अपने सिग्नेचर दे ही देते हैं मनी बिल को, क्योंकि ये पार्लियामेंट के अंदर इंट्रोड्यूस होता है विद हिज प्रीवियस परमिशन। अगर एक मनी बिल रिजर्व करा जाता है Governor के द्वारा President की कंसिडरेशन के लिए, President के पास दो ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। वो अपने या तो एसेंट देंगे बिल को तो बिल एक्ट बन जाएगा, विदहोल्ड कर लेंगे, does not become an act. लेकिन President मनी बिल के केस में जो कि विधानसभा विधान परिषद, परिषद से आया है, वो रिटर्न नहीं कर सकते उसको for the consideration, reconsideration of state legislature, जिस तरीके से वो पार्लियामेंट में मनी बिल को वापस नहीं भेज सकते, क्योंकि स्टेट का फाइनेंसेस या कोई भी पैसों की प्रक्रिया उससे सफर कर सकती है। मनी बिल की बात करें अगर हम लोग Governor के कंटेक्स्ट में, governor can not return a money bill for the reconsideration of the state legislature, just like president in case of parliament. Normally governor अपना एसेंट दे देते हैं मनी बिल को, क्योंकि इंट्रोड्यूस होता है स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर उनकी प्रायर परमिशन से। जब एक Governor रिजर्व करवा लेते हैं मनी बिल को for the consideration of president, ठीक है, उनका कोई भी फर्दर रोल नहीं रह जाता उस बिल की इनेक्टमेंट में। अगर President अपना सिग्नेचर दे देते हैं बिल को, वो एक्ट बन जाता है। दिस मीन्स Governor का फिर कोई रोल नहीं रहता, ठीक है। मतलब तुमने जहाँ रोक लिया ना, मतलब Governor के केस में Governor ने जहाँ रोक लिया ना President से सिग्नेचर विग्नेचर कुछ भी करवाने के लिए, तो फिर इस बिल का कोई करियर नहीं है, फिर तो कुछ भी नहीं है, मतलब Governor के लिए कुछ भी नहीं है इसके लिए। जो भी करेंगे वो कौन करेंगे? President करेंगे, ठीक है, क्लियर। अब हम लोग यहाँ पर एक चीज को और देख लेते हैं, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर। जैसा कि अभी हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर कवर करा था President की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर, एक बारी यहाँ पर भी हम लोग इसको कंपेयर कर लेते हैं। Ordinance making power of president and governor. देखो President जो है वो ऑर्डिनेंस को प्रमोलगेट कर सकते हैं only when both the houses या फिर कोई भी एक हाउस अगर सेशन में ना हो, ठीक है। ये जो सेकंड प्रोविजन है कौन सी, when either house of the two, when either of the two house of the parliament is not in session, second provision implies that ordinance can also be promulgated by the president when only one house is in session, because law ये कहता है कि, सॉरी, Constitution की प्रोविजंस ये कहती हैं कि एक लॉ बिल की फॉर्मेट से चेंज होते होते लॉ तभी बन सकता है जब वो दोनों हाउस ऑफ द पार्लियामेंट के द्वारा पास करा जाए, not by one house only. पढ़ाना भी अभी, आ, हमने इसको अभी श्रेया प्रीवियस लेक्चर के अंदर। Governor के केस में अगर हम लोग, हाँ, Governor के केस में अगर हम लोग बात करें Governor can promulgate an ordinance only when legislative assembly in case of unicameral legislature is not in session, या फिर in case of bicameral legislature जब दोनों हाउसेज सेशन में ना हो, या कोई भी एक हाउस बाईकैमरल लेजिस्लेचर के टाइम पर विधानसभा या तो सेशन में नहीं है विधान परिषद है, विधान परिषद सेशन में नहीं है तो विधानसभा है। यू कैन इमेजिन पार्लियामेंट के अंदर हमने करा था ये वाली चीज़। ये जो लास्ट प्रोविजन है ये इम्प्लाई ये करती है कि ordinance can be promulgated by the governor जब एक हाउस जो हो in case of bicameral legislature वो सेशन में ना हो, ठीक है, और दूसरा हाउस है, बिकॉज लॉ ये कहता है कि कोई भी जो बिल है वो तभी एक्ट बन सकता है जब वो दोनों houses in case of bicameral legislature जो है वहाँ से पास हुआ हो। और अगर सिर्फ यूनिकैमरल लेजिस्लेचर वाला राज्य है तो, तो फिर कोई सवाल ही नहीं उठता कि जब वो कुल मिलाकर फिर तो हम यही कहेंगे, यही कहेंगे ना श्रेया, वहाँ पर कोई स्टेट लेजिस्लेचर ही नहीं है, है ना, तब इस केस में आ सकता है। तो मुझे एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ से आपसे पूछूँ कि विधान, विधानसभा सेशन में विधान परिषद नहीं है, ऑर्डिनेंस आ सकता है क्या? ऑब्वियसली जब दोनों लिखें तो बाइकैमरल ही पूछूँगा, और क्या अपने आप ही पैदा कर दिया मैंने विधान परिषद। ऑर्डिनेंस आ सकता है क्या? बताओ श्रेया। विधानसभा सेशन में विधान परिषद नहीं है, ऑर्डिनेंस आ सकता है? आ सकता है। विधान परिषद सेशन में विधानसभा नहीं है, ऑर्डिनेंस आ सकता है? विधानसभा भी सेशन में, विधान परिषद भी सेशन में, ऑर्डिनेंस आ सकता है? नहीं। क्या बोलेंगे हम इसको? वॉइड। ठीक है। उसके बाद president के केस में president can promulgate an ordinance जब वो सेटिस्फाई हो कि ऐसी सर्कमस्टांसेस एग्जिस्ट करती हैं which makes it necessary for him to take immediate action. लेकिन क्या इस सेटिस्फैक्शन को चैलेंज करा जा, करा जा सकता है? बिल्कुल। उसके बाद governor can promulgate an ordinance only when he is satisfied that circumstances exist जो कि नेसेसरी बनाती है। क्या इस चीज को भी चैलेंज करा जा सकता है? ऑब्वियसली बात है, जब President को करा जा सकता है तो उसको क्यों नहीं करा जाएगा, ठीक है। President की जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है वो को एक्सटेंसिव है with the legislative power of the parliament. This means that जो President है वो इशू कर सकते हैं ऑर्डिनेंसेस ओनली ऑन दो सब्जेक्ट्स जहां पर पार्लियामेंट लॉ बना सके। Governor के केस में भी इनकी जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है वो को एक्सटेंसिव है with the legislative power of the state legislature. This means that governor जो है वो इशू कर सकते हैं ऑर्डिनेंस ओनली ऑन दो सब्जेक्ट्स जहां पर स्टेट लेजिस्लेचर कानून बना सके। सेम चीज है पैरेलल, ठीक है। President के केस में ordinance issued by the president has the same force and effect as an act of the parliament.
जो ऑर्डिनेंस Governor के द्वारा इशू करे जा करे जाते हैं, it has the same force and effect as an act of the state legislature. उसके बाद President, ऑर्डिनेंस जो उनके द्वारा इशू करे जाते हैं, it is subject to the same limitation as an act of the parliament. इसका मतलब ये है कि जो ऑर्डिनेंस है वो इनवैलिड करार दे दिए जाएँगे अगर पार्लियामेंट जिनके ऊपर कानून नहीं बना सकता या फिर जिसका पार्लियामेंट का कोई भी पास करा गया बिल कोर्ट अगर उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकता है तो वो ऑर्डिनेंस के केस में भी करा जा सकता है। पार्लियामेंट जिन चीज़ों को नहीं छू सकता, for example taking away fundamental rights या कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस का उल्लंघन करना, कॉन्स्टिट्यूशनल बाउंड्रीज को क्रॉस करना, तो वो ऑर्डिनेंस के थ्रू भी नहीं करा जा सकता, ठीक है। Similarly ordinance issued by the governor is subject to the same limitation as an act of the state legislature. वही सेम चीज़ है कि ऑर्डिनेंस जो कि Governor के द्वारा इशू करा जाएगा, it will be invalid to the extent कि अगर विधानसभा या विधान परिषद जिन चीज़ के ऊपर कानून नहीं बना सकती या फिर कानून बनाने के बाद भी अगर वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जा सकता है, तो ये Governor के साथ भी और President के साथ भी हो सकता है। उसके बाद President जब मर्जी चाहे तो ऑर्डिनेंस को विड्रॉ कर सकते हैं, सिमिलरली Governor भी कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं। President की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर डिस्क्रिशनरी नहीं है, ठीक है। It means he or she can promulgate ordinance or withdraw an ordinance only on the advice of the council of ministers headed by PM. Similarly governor की भी ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर डिस्क्रिशनरी नहीं है, अपनी मनमर्जी की नहीं है, वो प्रोमुलगेट या विड्रॉ करना एक ऑर्डिनेंस को तभी कर सकते हैं on the advice of chief minister and his मंत्रिमंडल। ऑर्डिनेंस जो कि President के द्वारा इशू करा जाता है जब पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस रीअसेंबल होते हैं, उनके सामने रखने की जरूरत होती है उन्हें, ठीक है। एक जो ऑर्डिनेंस इशू करा जाता है Governor के द्वारा जब legislative assembly in case of unicameral legislature and legislative assembly and legislative council in case of bicameral legislature, जब वो रीअसेंबल हो गए उनके सामने Governor रखेंगे उनको, ठीक है। ऑर्डिनेंस जो कि President के द्वारा इशू करा जाता है वो उसका कार्यकाल खत्म हो जाता है on the expiry of six weeks from the reassembly of the parliament. छह हफ्ते से पहले भी हो सकता है अगर पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस एक रेजोल्यूशन पास करते हैं उसको डिसअप्रूव करने के लिए। ये वही चीज़ है ऐश्वर्या, समझ रहे होगे आप, टेबुलर फॉर्मेट में दे रखा है, हम सारा ये पढ़ चुके हैं, वही रिपीटेशन चल रहा है, ठीक है, बोरियत। <laughs> एक जो ऑर्डिनेंस Governor के द्वारा इशू करा जाता है, it ceases to operate on the expiry of six weeks from the reassembly of the state legislature, ठीक है। वो पहले भी छः हफ्ते से पहले भी मतलब ख़त्म हो सकता है अगर विधानसभा और विधान परिषद, डिपेंड करता है in case of unicameral bicameral structure, वो एक रेजोल्यूशन पास करें, ठीक है, कि वो उसको डिसअप्रूव कर रहे हैं। If it is if a resolution disapproving it is passed by the legislative assembly, याद रखना यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है, ये जो रेजोल्यूशन है डिसअप्रूव करने का लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा पास होगा और लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा एग्री कर दिया जाएगा इसको। ओके, क्योंकि आप जानते हो ना कि लेजिस्लेटिव काउंसिल की ज़्यादा वैसे भी नहीं चलती, लेजिस्लेटिव असेंबली को जो करवाना होता है वो करवा के रह ही लेता है, पार्लियामेंट के अंदर हमने पढ़ा था, है ना, स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट वाली डिस्कशन के अंदर। ठीक है, यहाँ पर president needs no instruction for making an ordinance. Making an ordinance लाने के लिए तो चाहिए, ठीक है, और डिस्क्रिशनरी पावर तो नहीं है, लेकिन no instruction for making an ordinance. यहाँ पर, यहाँ पर कुछ और तो नहीं, नहीं, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ देखें Governor के केस में, he can not make an ordinance without the instruction from the president in three cases. ठीक है, Governor के केस में थोड़ा सा सिचुएशन अलग है, President को किसी की, किसी की इंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं है for making an ordinance. Governor के केस में governor can not make an ordinance without the instructions from the president तीन केसेस के अंदर। ठीक है, अगर कोई एक ऐसा बिल है, if a bill containing the same provisions would have required the previous sanction of the president for its introduction into the state legislature, यानी कि कोई अगर एक ऐसा बिल है जिसको इंट्रोड्यूस करवाने के लिए स्टेट लेजिस्लेचर में राष्ट्रपति की परमिशन की जरूरत थी, ठीक है, तो उसके लिए इनको राष्ट्रपति का इंस्ट्रक्शन मिलेगा तभी ऑर्डिनेंस लेकर आ सकते हैं कि हाँ आप तुम ले आओ, वो उस टाइम पर हो नहीं पाया था, विधानसभा विधान परिषद में आ नहीं पाया था, जब राष्ट्रपति बोलेंगे तभी। क्यों? क्योंकि it is concern with something, एक ऐसा मैटर जो कि अगर वो स्टेट लेजिस्लेचर में आता भी ना वो मुद्दा, ऑर्डिनेंस तो ये होता है ना कि स्टेट लेजिस्लेचर के बियॉन्ड लॉ मेकिंग पावर होती है शायद, है ना, लेकिन अगर वो स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर अगर आता भी ना अगर वो वाला मैटर, तो क्या होता उससे, उसके लिए President की अनुमति चाहिए ही पड़ती है ना। तो यहां पर भी इस ऑर्डिनेंस को लाने के लिए President खुद ही परमिशन देंगे Governor को, ठीक है। If he would have deemed it necessary to reserve a bill, governor को अगर ये लगता है कि हाँ सिचुएशन ऐसी है कि उनको बिल रिजर्व रखना पड़ेगा, containing the same provision for the consideration of the president, कि President इसको देख लेंगे, तो फिर President ही बताएंगे कि ऑर्डिनेंस लेकर आना कि नहीं आना। अगर स्टेट लेजिस्लेचर का कोई ऐसा एक्ट है जिसके अंदर कुछ ऐसी प्रोविजन डाल रखी है, it would have been invalid without receiving the president assent. जब तक President इसको सिग्नेचर नहीं करेंगे तो वो नहीं हो पाएगा। जैसे मान लो ये तभी हो सकता है श्रेया जब Governor ने रिजर्व करवा के रखवा लिया हो कोई भी स्टेट लेजिस्लेचर की चीज, हमने देखा ना, अगर वो वापस करी भी जाएगी तो दोबारा वो Governor नहीं देख सकते हैं, फिर वो President के पास ही जाएगी अगर रिजर्व करवा के रखवाया था उसके लिए तो, ठीक है, तो वो इनवैलिड करार हो जाएगी।
तो ये वो सिचुएशन है, देख लो ध्यान से देख लो, इंस्ट्रक्शन वैसे Governor को भी नहीं चाहिए, ये वाले पॉइंट से कंफ्यूज मत हो जाना। मुझे लगता है, अ, कभी कभार किसी के ऊपर इस पॉइंट को पढ़ के बर्डन आ जाता है या कोई गलत थिंकिंग में चला जाता है, इससे गलत सोच में मत चले जाना कि Governor को कोई इंस्ट्रक्शन चाहिए पड़ती है फॉर मेकिंग एन ऑर्डिनेंस, नहीं चाहिए पड़ती है, लेकिन तीन केसेस के अंदर चाहिए पड़ती है। वो ऑर्डिनेंस फिर तीन केसेस के अंदर खुद से नहीं बना सकते हैं जब तक उनको President से अनुमति ना मिले। एंड एक बात बताओ, इन तीनों टॉपिक को अगर मैं वाइंड अप कर दूं, और अब देखो मैं क्लियर कर देता हूं आपके दिमाग के अंदर ये case, any bill which is reserved by governor for president's consideration, यही तो हुआ ना ये तीनों मुद्दे का मतलब। उन केसेस के अंदर राष्ट्रपति ही इंस्ट्रक्शन दे देंगे कि देखो या तो टू ऑप्शन, या तो इसको स्टेट लेजिस्लेचर का जब सेशन होगा तब वहां पर लेकर आना है, या फिर कोई बात नहीं स्टेट लेजिस्लेचर जो है वो अभी सेशन में नहीं है, तुम इसके लिए ऑर्डिनेंस का रूट देख लो। ठीक है, ये राष्ट्रपति बताएंगे, समझ गए? क्योंकि यहां पर देखो सेम ही टोन है एक तरीके से, ऐसा कुछ नहीं है। तीन केसेस जो लिख रखे हैं, एक जो बिल है उसके अंदर कुछ ऐसी प्रोविजन है जिसके लिए, अ, President के सैंक्शन की जरूरत है, क्योंकि President की अनुमति से ही वो स्टेट लेजिस्लेचर में इंट्रोड्यूस हो सकता था, केस वन। उसके बाद अगर Governor ने किसी ऐसे बिल को रिजर्व करके रख लिया था जिसको वो खुद साइन नहीं करना चाह रहे थे, एक बारी President से कंसिडरेशन करवाना चाह रहे थे उसकी, केस टू। ठीक है, अगर स्टेट लेजिस्लेचर का कोई भी एक्ट है उसके अंदर कोई ऐसी प्रोविजन है कि वो इनवैलिड हो जाएंगी जब तक President के सिग्नेचर अगर उसको ना मिले। एंड अगेन तीनों केसेस के अंदर ये Governor ही तो होंगे श्रेया जो कि रिजर्व करवा के रखेंगे इस चीज़ को President के लिए। राष्ट्रपति को कोई सपने थोड़ी ना आ रहे हैं इतनी सारी विधानसभाओं या विधान परिषदों के अंदर क्या चल रहा है। Governor जब उनके लिए रिजर्व करके रखेंगे तभी तो ऐसा होगा। और याद है ना वो हमने पढ़ा भी था रिजर्वेशन का जो केस था, एक तो याद है जैसे बाउंड्रीज कुछ हो अगर एक्सचेंज हो रही हो वो इफेक्ट हो रहा हो, इंटरनेशनल रिलेशंस या नेशनल इंपॉर्टेंस का कोई मुद्दा हो वो इफेक्ट हो रहा हो, वो चीज़ है। तो इसके ऊपर ज़्यादा लोड मत लेना, ठीक है, ये बस एक वो चीज़ है। अगेन मैं फिर से बता रहा हूँ, ये जो टेंथ पॉइंट है Governor के केस में, Governor को भी इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत नहीं है ऑर्डिनेंस बनाने के लिए, सिर्फ तीन केसेस के अंदर जब वो बिल को रिजर्व करवा लेते हैं किसी ऐसे, अ, कन-, अ, मुद्दे के कनेक्शन के साथ जहाँ पर President के सिग्नेचर चाहिए होते हैं, तब उनको President की ही अनुमति चाहिए होती है और उसके तीन केसेस बनते हैं। अब एक घिस पिट के दे रखे हैं तीन केसेस, बात तो वही है ना, कुल मिलाकर बात तो इसी पॉइंट पर आ जाती है ना पूरी की पूरी। ठीक है, तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.